वाइनाट में लगतार ज़री है भारती सेना का रेस्क्व ओकुरेशन लोगों को बचाने में जुटा है सेना और प्रसाशन राहतकारे में लगाई गई तैमिलाडू की फायरेंड रेस्ट्यू टीम बारस रस्यों के साथ पांच स्नीफर डॉक्स भी रेस्ट्यू में शामिल वाइनाड के आर्मी कैप में अक्टर मोहनलाल ने भारती सैनिकों से की मुलाकात लेफ्ट एंड करनल की वर्दी में दिखे वाइनाड में हुए तबाही का ड्रोन विज्वल आया सामने चारों तरफ दिखा खौफनाक मनज़र गेरल के वाइनाड में रहत बचाब कारे जारी पुंचुरी मट्टम गाम में मशीनों से सही किये जा रहे रास्ते रुद्र प्रियाग में रेस्क्यू का काम तीसरे दिन भी जारी अभी भी में आखे में मौसम खराब तीसरे दिन करीब आठ हजार यात्रियों की बचाई गई जान सत्रा सो से जादा लोगों को पिया गया एरलिफ्ट खराब मौसम के चलते फिलाल शुरू नहीं हो पाया हवाई रेस्क्यू अभियान माई 17 आज भी नहीं भर सका उड़ान धाम में फिलाहल चार सो भक्तों के फसे होने की ख़बर प्रसाशन पूई तरह से रेस्क्यू में जुटा NDRF, SDRF, DDRF की टीम में पैदल रेस्क्यू अभियान में जुटी पोलिस और PID भी दे रही पूरा सहयोग शुमला के रामपूर में बादल फटने से हुए मलवे को हटाने में जुटे लोग विवस्था को पटरी पढ़लाने की तयारी पूरी रामपूर में भारतिय सेना रहत बचाव कारे में जुटी उफंती नदी के उपर सेना ने बनाया आइस्थाई ब्रिज आइस्थाई ब्रिज बनने से रहत कारे होगा तेज दूसरे जगों से बन सके की कनेक्टिविटी हिमाचल प्रदेश के कुलू में भी बादल फटने से बिखड़े हालात कुलू मनाली हाईवे का बड़ा हिस्था बहा कुलू मनाली हाईवे को नुकसान पहुशने से इस्थानी लोगों की भी बड़ी मुश्किले या तैत परहावे हिमाचल प्रदेश विधान सभा के लीडर ओफ अपोजिशन जैराम ठाकुर ने कुलू शित के ब्रादल प्रवावित शित्रों का किया निरिक्षन नुकसान का लिया जाइजा हाईवे के दोनों और लगी है वहानों की लंबी लंबी कता रहे हाईवे को खोलने के लिए मशिनरी मौके पर तैनाक हासी में युवक ने मां से नाराज होकर बेतवा नदी में लगाई चलान गूता कोरो की मदद से युवक को नदी से बाहर निकाल कर बचाई गई जान आवड मेले के समापन के बाद हरिद्वार में गंगा घाटनों से लेकर राजमार्गों तक कूले और गंगी के धेर नगर नेगब ने शुरू किया सफाई अभियान दिली के आरके पुरम सहित कई लाकों में भारी बारिश, भारी उमस और गर्मी से लोगों को मिली राहत पुलकाता में भारी बारिश के कारण जलजमाव कैखाली रोट पर घुटने तक पानी कतैत प्रुहावित बोकारों में लगातार हो रही मुस्ताधार बारिश से बढ़ा नदी का जलसतर नदी की तेजधार से खुलको हुआ नुकसान देनुगार डैम के नौ गेट में से आठ रेडियल गेट को खुला गया एक लाख क्यूसेक पानी को दामुदर नदी में छोड़ा जा रहा है परकाशा ने किसी भी आपड़ा की स्थिती को देखते हुए तैयारी पूरी कर रखी है आम लोगों को नदियों के केनारे पर जाने से मना किया गया गुजरात के वलसाट में जोड़दार बारिश रेल वेंडर पास में जलभराव से बढ़ी लोगों की दिक्कते नफसारी और डांग जले में तीन दिन में बारिश साफुतारा में तीन इंच्वी बारिश साफुतारा में बारिश के करेंड अंबीकर नदी पर पार जैसे हालात लोग लांगों के बडाल कर नदी पार करते हैं असराए पैटेकों के बसंदीदा गिरा वाटर का फॉल प्रोध रूप देखने को मिला प्रसाशन ने करीब जाने पर लगाई पार बन दी महारास्ट के नवीमों में जोड़दार बारिश कई लाखों में हुआ जल भराव लक्षिन गुजरात में भारी बारिश साथ इंच तक हुई बारिश बारिश के गरंड वापी में चारो तरफ जल भराव 47 तलके वाहनों के आवागमन के लिए बंद मौसम में भागने रक्षिन गुजरात तोर सुराश्ट के कुछ जलों को लेकर जारी किया अलाइट मध्यम से भारी बारिश किया शंका गुजरात में मौसम के आस्तन 60% से अधिक बारिश जल जमाद से कई लाकों में परिशानी मध्यों प्रदेश के हरदा में नद नदी के पूल में हुआ च्वेद मरम मत करा कर एक तरफ से निकल रहे वाहन रामगड में लगातार बारिश उसे शेहर के कर हिस्सों में हुआ जल भराव मंदिर हुआ जलमग में कोलकाता में अरपोर्ट हुआ जलमग में पानी में डूबे नजर आए प्लेन और काडियां विदी शम में बारिश से चारो और दिखी तबाही पानी में डूबे नजर आए शेहर के कई हिस्से मंदिर हुआ जलमग में बैंकों में घुसा बारिश का पानी पानी में काम करते दिखे बैंक की कर्दचारी वाइनाड में वाटर फॉल के तेस बहाव में फसेद तीन लोग कोस्ट कार्ट की टीम में तीन लोगों को किया रस्क्यू कुशी अर्थे शास्त्रियों के 32 वेर अंतरास्ट विये समयदन का पिये मोदी ने किया उद्गाटन केंद्रिये कुशी मंत्री शिवराड सिंग चोहान भी रहे मौजूद कुशी अर्थे ववस्ता को लेकर बोले पिये मोदी अगरिकल्चर को बताया एकोनॉमिक पॉलिसी का केंद्र पिये मोदी ने एक बार फिर विश्व बंधु के सिर्धान्द को दोहराया वन अर्थ वन फैमिली वन फ्यूचर के मंत्र का किया जिक्र भीश के छोटे किसानों को पिये मोदी ने बताया आधार कहा छोटे किसान ही भारत की फूट सेक्योर्टी की बड़ी ताकत बावा अमर नाथ यात्रा को लेकर भक्तों का जोश पर करार यात्रा के दौरान भक्तों की संख्या ने बनाए कई नई रेकॉर्ड कटुवा के लखनपूर में गुंजे वाव अर्फानी के जैगोश अमरनाथ थ्यात्रा के यात्रियों के आने का सिल से लालागत आप जा ली कटुवा में यात्रियों के दस्तावीडियों की भी हुई जाँ चिस्वरक्षब व्यवस्था के कड़े इंतिजाम शीनेगर बेस कैम से अमरनाथ के लिए तीर्थयात्रों का नया जट्था हुआ रवाना बालटाल और पहलगाम बेस कैम पहुँचेंगे शीनेगर बेस कैम में व्यवस्थाओं पर भक्तों जटाई संतुष्टी कहां सफाई से लिकर स्वरक्षब तक के बहत्रीन इंतिजाम सीएम पुशकर सिंग्धामीज उतिप्याग के डीम एसपी से वच्छवली की मीटिंग रहातेवन बचापकारियों के दिए दिशान निगदीश वाइनाड में आधिवासी समुदाई के च्छे बच्चों का फॉरस्ट में किया रेस्क्यू बच्चों को गोध में लेकर जुंगल से बाहर आए फॉरस्ट के अधिकार आठ घंटे तक चला रेस्क्यू अपरेशन सीएम पेनर आई वेजियन ने अधिकारियों की तारीफ के बाद ही पुल्ब बापत अला में सुर्लंका बीच पार विवक के लिए मसीह बनी आंधर प्रदेश पोलिस पोलिस ने समुद में डूपते विवक को बचाया कारगिल में गरी इमारत घटना में पांच लोग हुए गायल रहात वचावकार रिजारी पुंच में पहली बार पसाशन ने शुरू करवाई पराग्लाइडिंग बड़ी संक्या में सेलानियों ने किया पराग्लाइडिंग का उठाया लुद बोपाल में बीजेपी नेता रगुनदें शर्मा ने लाडली बहना लाबारतियों को सीम की मदद देने पर दी प्रतिक्रिया कहा जो बहने नहीं मनाती रक्षमदन उने क्यों दी जाए मदद यूपी में जाती वाद को लेकर शुरू गवा पोस्टर वार्स माजवादी पार्टी कारले के बाहर बीजेपी के खिलाफ लगाए गए पोस्टर तिरुवनित पुरम में शद्धालू ने धुमधाम से मनाया बाली थरपनम शद्धालू ने निभाए तिवार के सभी तिरिवाज मैंगलूरू में मुदा घुटारे को लेकर गर्माई सियासा दीजेपी जेडियेस की कॉंग्रेस सरकार की खिलाफ पद्यात्रा पंजाब के सीएम भगवंत मान को पैरिज जाने के लिए नहीं मिली मन्सूरी केंद्री ने अनुमती देने से किया इंकार ओलम्पिक में भारतिये हौकी टीम का होसला बढ़ाने के लिए सीएम मान ने मांगी थी जाने की इजाज़त स्तरक्षा कारणों से हुई मना ही चैनई में स्तरकोमा कैंसर प्रती जागवपता के लिए विनर्स आन वील्स साइकलोथान का हुआ आयोजन मंत्री अनिबल महिश ने भी जलाई साइकल गवाहती में हरियाना किस्तिये मनायप सेनिक ने कामाख्या माता के किये दर्शन विदिवत किया माता का पूजन बदोई में काशी जाने वाले कावडियों का लगा ताता अलग-अलग तरीके से काशी विश्विनात का जलाबी शेक करने जा रहे भग चन्नाई के डॉक्टर एंजियार जानकी कॉलेज में धूमधाम से मनाय गया आदी पेरुक्तु फेस्टिवल बड़ी संख्या में छात्राइं है उश्वामी चात्राओं ने सिर्पर रखके गमले एक दूसरे को खिलाया प्रसाथ पारबरिक परधानों में चात्राओं ने दीपरस्पुति लड़कियों के ग्रुप ने बजाया ड्रम साथ ही कई पारंपरे फुन्ति भी किये पेश रामेश्वरम रामनात्र स्वामी मंदिर में आदी पेरकोट साथ ने हुआ भगवान का पूजन बड़ी संख्या में लोग हुए शान कलबुर्गी में नगर पैश्वत ने रेबीस के रोक्ताम के लिए मोहिम शुरू की टीम ने शेहर के कई डॉक्स को पकला मथुरा की गोवर्धन पूलिस को मिली बड़ी सफलता पूलिस ने ठेकिदार की घर से बरामत किये 71,92,000 रुपए जैपुर में पूलिस और युवक के बीच हुई मार फीट, नाराजगी में पूलिस की गाड़ी पर बैठ गया युवक भारतिय उलम्पिक अथ्रीट समरीश जंग ने MCD की कारवाही पर उठाई सवाल विकास कारी के लिए सिविल लाइन के खेवर के पास में होना है स्वस्ती करण राची में सबंस्पेक्टर की हत्या पर राज बीजेपी अध्यक्षन दिये प्रतिक्रिया कहा दुखत घटना है जल्द हो अपराधिय की गिरफतारी बोले गए देवगहर के वावा मंदिर के दान पात्र पात्र से निकली लाखों रुपए नगदी मंदिर परिसर में कड़ी सुरक्षा रही मौजूद जमू कश्मीर में चुनावी तैयरों का जाहिज़ा लेगा चुनाव आयोग मुखे चुनाव आयोग तिराजुकमार की अगवाई में अगले हफते जाएगी टीम पश्मीर पॉलिस प्रमोख बी के विर्दी में सुनता दिवस से पहले घाटी में सुरक्षा अंदिजामों की समिक्षा की सांसत पपुयादव ने अपनी जान पर खत्रे की जाता ही आशंका सरकार से वाई के टिक्री की बदले जेट स्टेनी की सुरक्षा की मांग की दिल्याइकोर्ट से विवकुमार को जटका विग्रफ तारिक को चनाती जैने वाली आच्चिकाख खाड़िज आयोधिया में नावालिक से रेप के मामले में कल आयोधिया जाएगा बीजे पिका प्रतिन दी मंडल राटसभा सांसत बाबू राम निशाद और प्रिदिश सरकार में प्री नरेंद कर्षप जाएंगे आयोधिया मनु भाकर पैरस ओल्मबिक में तीस सरा मेडल जीतने से चूकी 25 मिटर पिस्टल इवेंट में चौथे नमबर पर रही पेरस ओलम्पिक में पहले ही दो मेडल जीत कर मनु भाकर रचो की है तिहास 25 मीटर क्रिस्टल ईवेंट 14 में से अठाई शॉट लगाए पेरस ओलम्पिक में लक्षो सेन ने रचो है तिहास कौर्टर फाइनल में जबरदस्ट जीत के साथ से फाइनल में मारियन फूर लक्षी के जीत ने बड़ाई पदक की उमीड भारतिये फैंस ने लक्षो सेन की जीत पर मनाया सेलिब्रेशन लक्षो सेन सिंगल्स में 14 अस्तों खेलिंग सेमिफाइनल मुकाबला विक्तर एक्सल सेंस से होगी टककर बिग बॉस ओटिटी ट्री की ट्रॉफी सतना मकबूल के सिर पर सजी 25 लाक रुपे का जीती इनाव अब चर्चा में कृति संदन का नयांदा समुद्र की लहरों से खेलती दिखी दिखी निमी अक्टर धनुष की पचासफी फिल्म में रायर ने पहले ही अफ़ते में की जबरदस्त कमाई वर्ड वाइड सौ करोड का अंकड़ा किया पार अक्षर कुमार की फिल्म खेल खेल में का टुड़र रिलीस 15 अगस 24 को फिल्ब बॉक्स आफिस पर होगी रिलीस अजय देवगन की फिल्म औरों में कहा दम्थान रिलीस के पहरे दिन की दो करोड की कमाई नीरज पांड़े ने किया निरदीशन इटली की प्रधान मंत्री जियोर्जिया मेलोनी ने फ्रांस के रास्ट पती मैंक्रोंसी की मुलाकात मध्यपूर्व के ताजा हालात पर होई चर्चा उतर कोरिया ने रक्षिन कोरिया से आई मदद की पेशकर छुकराई आपड़ा को बढ़ा चड़ा कर दिखाने का भी लगाया आरूप सर्बियाई खिलाड़ी नौवाक जोकोविच ने पैरस ओलमपेक के फाइनल में किया प्रवेश इतालवी खिलाड़ी को दी मार्ट यूगांड़ा के जोशुआ चेप्टगी ने पुरुशुं की दसेजार मीटर दौर में जीता स्वाण पड़ाड़ी खिलाड़ी चेंपियन ने 26 मिनिट तिरताली दशिमलव एक चार सेकेंड का लिया समने अमेरिका की उप्राष्टपती कमला हैरिस को सतधारी डेमोकरिटिक पार्टी के तरफ से राष्टपती बत का उम्मीदवार चुना गया पांच नमबर को हने वाली राष्टपती चुना मिड़ोनाल टरम को देंगी ठक कर अमेरिका ने मिडेलिस्ट में अपनी नौसेना की माजूदगी बढ़ाने का किया एलान मंध्यपूर्व में कैरियर स्ट्राइक ग्रोप एक लड़ाव को सकाड रन और अथिर्ति धिपोत भीज रहा गाजा के धीर अल बला में भूजन और साफ पानी का संकट आहिस्थाई चारिटी रसोई से हजारों फिलिस्तिनियों को मिल रबा रहा मुश्किल से भूजन स्ट्राष्ट ने गाजा में पॉलियों के प्रकोप की धी छेतावनी स्ट्राष्ट मास अचिव के उप प्रवक्ता फरहान हक ने कहा गंदगी और स्वास्ते सेवाई तबहा होने से पॉलियों फैलने का बढ़ा खत्रा वेलाजवला की राजटपती निकोलास मादरों ने विवक्ष पर लगाया अपने खिलाफ सारिच रशने का आरोप का वितक्ष उन्हें सथ्टा से हटाने के लिए राजदानी काराकास पर हमले की बना रहा योजना